हलो जी मैं हूं सुनीता और आप देख रहे हैं सुनीता कॉर्णर तो आज हम बात करते हैं इस खूबसूरत प्यारे से पौदे के बारे में जिसे बैंबू पाम कहते हैं क्योंकि इसके जो डंडियां है ये बैंबू जैसी बैंबू की डंडियों जैसे ही लगती हैं इसलिए इसको बैंबू पाम या केन पाम कहते हैं और यह कभी पत्ते नी जाड़ता अपने में इंहें काट के don't के लगा आया था मैंने इसको जो पौदह उससे अलकिया था तो इसके निचे उसकी शूट्स भी थी, तो ये अपने आप फिर चल पड़ा, इसने जड़ पगड़ ली, बरसातों में लगाया था मैंने, अब तो इसको दो तीन साल हो गए, तो ये बहुत ही इजी ग्रो पौदा है, इसको ज्यादा कोई दिक्कत नहीं है, और ये मेरी एल करनी हो, तो यहां से इसको निकाल के लगा सकते हैं, इसके नीचे जड़ होनी जरूरी है, ये देखिए, ये इसके नए पत्ते आ रहे हैं, सर्दियों का महिना है, दिसंबर खतम हो रहा है, और ये देखिए, इसमें ये फूल भी आया हुए, और इसमें बीच बन जाएगा और इसको ग्रो करके देखती हैं, और ये होगा तो और मिटी भी इसकी काफी वेल ड्रेन रहती है, मिटी तो सारे पौदो में आलमोस्ट आपको वेल ड्रेनी रखनी चाहिए, क्योंकि पानी निकल जाना चाहिए, जितना पानी पौदे को चाहिए होता है, वो कंज्यूम कर लेता है उसके बाद पानी जो है वो खड़ा हो जाता है तो वह आपको पौदे को नुकसान करता है क्योंकि जड़े अगर हर समय गिली रहेंगी तो फिर पौदा सड़ने लग जाता है उपर से तो हरा हरा देखता है लेकिन नीचे से एक दम से फिर सड़ जाता है यह वैसे इसने अपनी जड़ बना ली होगी अब तक तो लेकिन जड़ होगी इसकी साथ में तब ही चलेगा यह अलवतार यह कटिंग आप छे इंच दस इंच की कटिंग लाएंगे तो नहीं चलेगा लेकिन यह कहते हैं कि अंदर रखने वाला पौदा है मैंने यह अंदर भी लेकिन अगर जैसे पूरे का पूरा ब्राउन हो जाता है तो उसको कटिंग कर देनी चाहिए उसकी नहीं तो अपने आपको बचाने के चक्कर में सारी एनर्जी खा लेता है पौदे की यह बहुत ही खुबसूरत है मेरे इस बड़ी बालकोनी में जातर मैंने पाम के लगा रखे हैं एरिका पाम है यह बैंबू पाम फिश पाम भी है उससे कहा कि बालकोनी बहुत हरी भरी लगती है और बारा में हरी रहती है यह क्योंकि यह वाले पौदे जो है अपने पत्ते नहीं जाड़ते हैं इसमें सॉंग ऑफ इंडिया भी रखा हुआ हुआ है तो यह बा पौदे पनपर हैं तो आप भी इस तरीके से अपनी बालकोनी में पौदे रख सकते हैं यह अचाया है वहां पर यह वाले पौदे आप जूरूरर रखें ताकि वह चलें और आपको अच्छा लगे तो अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसको शे है वहां पर भी लगा सकते हैं तो इस पौदे को जरूर लगाएं ताकि यह हर्यार ली दे और यह काफी घना हो जाता है इसके शूर्स निकलते रहते रहते हैं साइट में थैंक यू सो मैं